हलो माई डियर फ्रेंड्स माई सेल्फ कमलेश यादाउं मोटिबेशने स्पिकर इंटरप्नियोर एंड बिजनेश कोच हमने एक स्रीजी स्टार्ट करा है जो स्रीज का नाम है नेटवर्क मार्केटिंग तुमने इसमें एक टोपिक एक ऐसे लेशन लेशन का नाम है नेटवर मार्केटिंग में सेबन बेशिक इस्खिल डवलप्मेंट जी हां नेटवर्क मार्केटिंग में सेबन बेशिक इस्खिल डवलप्मेंट तो ओल लेटी में इस सारे सेबन बेशिक इस्खिल डवलप्मेंट का वीडियो बना करके अपलोड कर चुका हूं यूटूब चैनल ये उनके लिए बहुत ही जबजस्त बहुत ही पावरफूल है जिनों ने अभी network marketing केरिए को recently में start करा है जिन distributor होने उनके लिए बहुत ही जबजस्त बहुत ही पावरफूल है यह network marketing series जी आज से हमारा network marketing का जोए की advanced skill development topic रहेगा जी आज से हमारा advanced skill development हमारा topic यह content रहेगे जी आँ तो यह उनके लिए बहुत जबर्दस्त है जिन्होंने network marketing केरियर को recently में start करा है एक कभी न खतम होने वाला एक विसाल network कैसे create किया जाए उसके लिए network marketing series बहुत ही जबर्दस्त है जिन्होंने भी network marketing केरियर recently में start करा है तो जो आज के हमारा content रहेगा जो आज के हमारा topic है जो आज के हमारे topic का नाम है कस्टमर बेस बनाना जी हां आज के हमारा content है कस्टमर बेस बनाना कस्टमर बेस बनाना बहुत जरूरी क्यूं है या एक regular कस्टमर बेस बनाना बहुत जरूरी क्यूं है क्योंकि जो network marketing में नए distributor join होते हैं वह प्रस्पेक्ट को प्लान देते हैं तो वहां पर उनका जुआनिंग का रेशू बहुत कम होता है यानि 10 में से एक होता है तो वह दस लोगों को देने के लिए महिने लगा देते हैं तो उसमेब तक उनके पास溪ति होते हिंसान वो पातों से नहीं पेसों से होते हैं जब पैसा आता उनके पास नमा स्रtecrum अधना अधनल्र क्योंकि स्टार्टिंग में ज maintenant का रेशू बहुत कम होता है तो वहाँ पर प्रोडेक्ट को सेल्स करके वहाँ पर इंकम कमा सकते हैं जी हां यह आप बहुत ही पावर्फुल है इनके लिए जिनों ने अभी नए डिस्टिबूटर स्टार्ट करें कर कोई चैनल और पहली बार आए है तो जल्दी से सब्सक्राइब करेंद को दवाएं जिससे का यह कोई वीडियोड्यू बड़ उता है तो सबसे पहले आसका जिए जी यहां जो आज का हमारा content रहेगा यह जो आज का हमारा topic है customer base बनाना अगर आप पहले customer बनाते हो उसके बाद उन्हें join कराते हो तो ऐसे में आपका समय बहुत लगेगा और इस process में आपका समय बहुत लगेगा और या उन्हें जो है कि मतलब की certified होने के लिए आप देखते हो या customer बना करके फुरून का result का wait करते हो तो इसमें आपका समय बहुत ज़्यादा लगेगा उन्हें आपको प्लान देते देते एक साल लग जाएंगे फिर उसके बाद आप उन्हें joining कराएंगे तो यह भी एक गलत तरीका है क्योंकि product दिखाने से बड़ी picture नहीं दिखती है जी हाँ product दिखाने से बड़ी picture नहीं दिखती है तो यह process यह गलत है कि पहले product दिये फिर customer को अपना customer बनाएं फिर उनका result लिए फिर उन्हें अपना joining कराओगे उनको प्लान देते देते आपको एक साल लग जाएंगे तो ऐसे में यह समय बहुत लगता है और गलत तरीका है customer waste बनाना या बड़ा customer waste बनाना उनको चल्दी में जैसे कि customer waste या एक बड़ा customer waste बनाना regular customer waste बनाना ज़रूरी क्यों है और नेटवर्क मार्केटिंग में जो डिस्टीबूटर जौईन होते हैं वो उनके पास जल्दी में रिसेंटेलीम। उनके पास जौईनिंग नहीं आती है प्रोस्पकत जल्दी जौईन नहीं होते तो वहाँ पर प्रोडक्ट को सेल्स करके पैसा कमा सकते हैं। तो अब मैं आपको बताने वाला हूँ कि ये customer base बनाना या regular customer बनाना का सही तरीका क्या है जी हाँ, ज्यादा से ज्यादा prospect को अपना plan दिखाएं ज्याँ, ज्यादा से ज्यादा prospect को अपना plan दिखाएं और वो ज्वाइन करें, ये process, इस process से आपका बहुत जबजश्ट, बहुत powerful customer base बनेगा, या customer base बनता है, कभी न खतम होने वाला customer base या regular customer base इसी process से बनेगा आपका, ज्यादा से ज्यादा prospect को अपना plan से यर करें, और वो ज्याइन कराएं, तो इससे क्या फायदा मिलता है, मैं आपको ये बताना चाहता हूँ, कि जो distributor आपके company में join हो जाता है, वो product की training लेता है, और उससे product की उसको knowledge होती है, जी हाँ, जो दूसरा फायदा है, जो distributor आपके company में join करता है, वो company की training लेता है, उससे उसको company की knowledge होती है, जी हाँ, उससे उसको company की knowledge होती है, और जो उससे तीसरा फायदा है, जो distributor join करता है आपके company को, जो तीसरा फायदा है, वो company के seminar भी attend करता है, उससे उसको जो एक leader की knowledge या income की भी जानकारी मिल जाती है, तो ये आने वाले time में आपका active distributor वन सकता है, और जो सबसे बड़ा फायदा इससे ये होता है, कि जो distributor आपके company को join करता है, जो है कि जैसे आप उसको customer बनाते हैं, जो join करता है, वो अपने आप से ही product को खरीदता है, अपने आप से product को लाने जाता है, या online अपने आप ही product को वो मगाता है, तो वहाँ पर आपका समय बच समय बचता है, जी हाँ, समय बहुत limited है, आज के टाइम में समय बहुत limited है, तो वहाँ पर आपका समय बचता है, जी हाँ, वहाँ पर आप जो है कि अपने नए distributor को, आप distributor को join कराएं, यहाँ से आप जादा से जादा प्रस्पेक्ट को अपना plan share करके, जोइनिंग कराकर कि व बहुत ही बिसमार या विसाल का आप वहां से अपना कस्टमर वेस्ट बना सकते हैं जी आँ दोस्तों मैं उमीद करता हूं मेरा वेडियो या मेरे कंटेंट या मेरे लिसन बहुत अच्छा लगा होगा तो लाइक करें कोमेंट करें एंड सेर करें यदि आप मारे यूटूब चैनल पर पहली बार आए हैं तो सस्क्राइब करें और बेल आइकन बटन को दवाएं नेटवर्क मार्किटिंग स्रीज उनके लिए बहुत ही जबद्रस्त है बहुत ही पाउर्फुल है जिनोंने अभी नेटवर्क मार्किटिंग केरियर को रिसेंटली में स्टार्ट करें तो जी हां ऐसे लेशन की बहुत सारे नेटवर्कर को जरूरत है शेयर जरूर करें थैंक्यू सो मच्छ